हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन का दौर जारी है। 12 सितंबर यानी 2 दिन बाद नामांकन की लास्ट डेट है। लिहाजा बीजेपी और कांग्रेस आज शाम तक बचे हुए उम्मीदवारों की लिस्ट भी जारी कर सकती है। इस बीच हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी और राज्य मंत्री सुभाष सुधा ने आज अपने अपने विधानसभा क्षेत्रों से नामांकन पत्र दाखिल किया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी उनके साथ रहे। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी ने लाडवा विधानसभा क्षेत्र से नामांकन दाखिल करने से पहले अपने आत्मविश्वास से कहा कि उन्हें लाडवा के लोगों का भरपूर प्यार और आशीर्वाद मिला है। उन्होंने दावा किया कि चुनाव के नतीजे आने पर हरियाणा में तीसरी बार बीजेपी की सरकार बनेगी। सीएम सैनी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व की सराहना करते हुए कहा कि हम पीएम मोदी के साथ मिलकर हरियाणा में विकास को और आगे बढ़ाएंगे। वहीं कांग्रेस पार्टी और भूपेंद्र सिंह हुड्डा पर भी निशाना साधा और कहा कि हुड्डा के पास ना तो कोई नीति है और ना ही नियत। कांग्रेस भ्रष्टाचार में डूबी हुई है और उनके पास जनता के लिए कोई ठोस योजना नहीं है। इस दौरान और क्या कुछ कहा उन्होंने, जरा आप भी सुनिए।
लाडवा के लोगों का आशीर्वाद, प्यार ये भरपूर बरस रहा है और जब 8 तारीख को रिजल्ट आएगा, हरियाणा में तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी की सरकार बड़े मैंडेट के साथ बन रही है और हरियाणा के विकास को आदरणीय नरेंद्र मोदी जी के साथ मिलकर के हम गति से आगे बढ़ाने वाले हैं।
वहीं पानीपत शहर से विधायक प्रमोद विज ने भी अपना नामांकन पत्र दाखिल किया। इस मौके पर शहरी और ऊर्जा केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल ने विपक्ष पर कड़ा हमला बोला। उन्होंने कहा कि हरियाणा में भाजपा मजबूत स्थिति में है और प्रदेश में तीसरी बार भाजपा की सरकार बनने जा रही है। उन्होंने दावा किया कि पानीपत समेत करनाल लोकसभा क्षेत्र की सभी 9 सीटों पर भाजपा प्रत्याशी भारी मतों से विजयी होंगे। केंद्रीय मंत्री ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में हो रहे विकास कार्यों की भी सराहना की और कहा कि प्रदेश में सभी वर्गों को साथ लेकर काम किया जा रहा है। पार्टी में नाराज नेताओं पर उन्होंने कहा कि भाजपा का एक बड़ा परिवार है और परिवार में कोई सदस्य नाराज होता है तो उसे मना लिया जाता है।